हमारा पहला क्वेश्चन है, which of the following is not the characteristics of chemoabsorption. निम्नलिखित में से कौन रासायनिक अधिशोषण की विशेषता नहीं है? ठीक है, पहला है it is a irreversible, यह एक अनुत्क्रमणीय प्रोसेस होता है, बिल्कुल बात सही है, यह हर समय एक अनुत्क्रमणीय प्रोसेस है। अगर हम लोग बात कर रहे हैं स्पेसिफिक, हाँ ये एक विशिष्ट होता है। अगर हम लोग बात करें इसके अधिशोषण की ऊष्मा के बारे में तो बात सही है कि 200 कैलोरी 200 किलोजूल के आसपास इसकी हमारे पास अधिशोषण की ऊष्मा होती है। लेकिन अगर हम लोग ऑप्शन सी को देखें तो ऑप्शन सी में दे रखा है कि ये मल्टी लेयर है, मतलब बहु आणविक परत होती है। गलत बात है, क्योंकि केमिकल एड्जॉर्प्शन के केस में हर समय जो एड्जॉर्प्शन या अधिशोषण होता है वह सदैव क्या होगा, वो ऑलवेज क्या होगा, मोनोलेयर्ड होगा। मतलब option third multi layered character जो है वो गलत है, मतलब हमारा आंसर क्या आ जाएगा बेटा, थर्ड। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है कि the volume of N2 at 1 ATM 273, 273 और 1 ATM, STP condition आ गई हमारे पास। आयरन उत्प्रेरक के पृष्ठ पर एकल परत बनाने के लिए अधिशोषक के प्रति ग्राम के लिए नाइट्रोजन 1 एटीएम 273 केल्विन पर आवश्यक आयतन इतना दे रखा है। नाइट्रोजन के अणु अगर इतना स्थान घेरते हैं तो प्रति ग्राम अधिशोषक का पृष्ठीय क्षेत्रफल निकालना है। मतलब हमें कुल मिला के अधिशोषक या एड्सॉर्बेंट के लिए क्या निकालना है बेटा, सरफेस एरिया। एड्सॉर्प्शन का जो सरफेस एरिया होगा वो किसके बराबर होगा, जो मॉलिक्यूल, जितने नंबर ऑफ मॉलिक्यूल सरफेस या जितना एरिया जो है वो ऑक्यूपाइड हो रहा है वही हमारा एड्सॉर्बेंट का सरफेस एरिया होगा। सिंपल सी बात है, हमारे पास एक मॉलिक्यूल का क्या दिया हुआ है, सरफेस एरिया ऑक्यूपाइड दिया हुआ है, जबकि हमारे पास जो गैस का आयतन है, गैस का वॉल्यूम है वो one eight point one five M L पर ग्राम दे रखा है एसटीपी कंडीशन पर। तो यहां पर सबसे पहले हमें क्या करना पड़ेगा, पहला काम होगा हमारे पास कि हम एसटीपी कंडीशन के हिसाब से अगर देखें तो हम लोग कह सकते हैं वॉल्यूम कितना दे रखा है बेटा, वॉल्यूम इसका है 8.15 ml। तो हम लोग यहां से निकाल लेते हैं मोल। तो मोल निकालने के लिए हम लोग क्या यूज करेंगे भाई, एसटीपी कंडीशन पर 8.15 इंटू टेंस पावर माइनस थ्री, क्योंकि हमारे पास आयतन या जो वॉल्यूम है वो एमएल में है। डिवाइड करेंगे किससे भाई, 22.4 लीटर से। क्यों करेंगे, क्योंकि हमारे पास एसटीपी कंडीशन गिवन है। यहां से हमारे पास नंबर ऑफ मोल आ जाएंगे। मोल से हम लोग निकालेंगे number of molecule, number of molecule, number of molecule निकालना होगा। तो मोल को हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे 8.15 into tens power minus three divide by 22.4 into Avogadro number 6.02 into tens power 23 ये हमारे पास नंबर ऑफ मॉलिक्यूल आ गए। अब अगर हम लोग यहां से निकाल लें एरिया किसका भाई, जो मॉलिक्यूल एरिया ऑक्यूपाइड कर रहे हैं। एक मॉलिक्यूल का एरिया कितना दे रखा है, 16 into ten power minus twenty two. तो यहां से अगर हम लोग एरिया ऑक्यूपाइड निकाल लें तो एरिया ऑक्यूपाइड हमारे पास क्या मिल जाएगा बेटा, <clears throat> ये वाले हमारे पास number of molecule 1.85 into ten power minus three into six point zero two into ten power twenty three divided by twenty two point four litre, और इसको मल्टीप्लाई कर दें एक मॉलिक्यूल के एरिया से। एक मॉलिक्यूल का एरिया कितना है, 16 into ten power minus twenty two. तो ये हमारे पास आ जाएगा पूरा का पूरा एरिया जो ऑक्यूपाइड किया गया है, और यही एरिया किसके बराबर होगा भाई, एड्सॉर्बेंट के एरिया के बराबर होगा। और हमारा आंसर इस कैलकुलेशन के बाद आएगा second 0.35 metre square per gram. Clear है। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है कि which of the following is correct according to the Freundlich. Freundlich के अनुसार कौन सा कथन सत्य है या कौन सा जो समीकरण है वो सत्य है। तो आप सबने पढ़ा था फ्रेंडलिच के हम लोग यूज करते हैं x अपॉन एम बराबर k जो कि एक कांस्टेंट होता है, p power one upon n, और यहां पर जो n है उसको x के फॉर्म में रखा हुआ है, जहां पर x की वैल्यू जो होती है, x की वैल्यू हमारे पास ग्रेटर आर इक्वल टू किसकी आएगी बेटा, वन के। तो इस हिसाब से हमारा कौन सा आंसर सही हो गया बेटा, सेकंड, x अपॉन m बराबर constant p power one upon x, और उसके हिसाब से जहां पर x की वैल्यू क्या आएगी, ग्रेटर आर इक्वल टू 1 आएगी। तो आंसर हमारा कौन सा सही होगा, सेकंड। अगला क्वेश्चन हमारे पास है which of the following parameter is correct regarding the adsorption of gas over a solid. ठोस पर गैस के अधिशोषण के लिए कौन सा प्रचलन सही है, ठीक है। अब अगर हम लोग एडजॉर्प्शन के बारे में बात करें तो एडजॉर्प्शन एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस है, मतलब यह एक ऊष्मा क्षेपी प्रोसेस है जिसके लिए डेल एच का मान क्या होगा भाई, greater than sorry less than क्या होगा भाई, जीरो। मतलब जो डेल एच आएगा वो कितना आएगा भाई, del H is less than zero, मतलब ये एक एक्सोथर्मिक प्रोसेस होगा। ये स्पॉन्टेनियस है, सतत है, मतलब इसके लिए डेल जी की वैल्यू जो आएगी वो क्या आएगी भाई, लेस देन जीरो। तो अगर हम लोग इसको पुट करें तो डेल जी बराबर होता है हमारे पास del H minus T del S, ठीक है भाई। डेल एच की वैल्यू जो है वो क्या है भाई, लेस देन जीरो। अब अगर हम लोग बात करें कि इस डेल जी हमारा निगेटिव कब होगा, जब हमारे पास डेल एस भी क्या आएगा, निगेटिव। तो सराउंडिंग के लिए हम लोग बात करेंगे कि भाई ये पूरा का पूरा अगर पॉजिटिव हो जाए तो ये पूरी वैल्यूएशन निगेटिव हो जाएगी, डेल जी क्या हो जाएगा भाई, निगेटिव। तो सराउंडिंग के लिए डेल एस का मान क्या होगा, ग्रेटर देन जीरो। सराउंडिंग के लिए डेल एस का मान क्या होगा भाई, ग्रेटर देन जीरो। मतलब हमारा आंसर कौन सा करेक्ट आएगा भाई, सेकंड आंसर। अगला क्वेश्चन हमारे पास है बेटा, कि which of the following is not a positively charge, निम्न में से कौन सा सॉल धनावेशित नहीं है। और सभी को पता है जो सल्फाइड के सॉल होते हैं, सल्फाइड का कोलाइडी विलयन होता है, कोलाइडी सॉल्यूशन होता है, वो ऑलवेज क्या होता है भाई, निगेटिवली चार्ज। मतलब आर्सेनिक सल्फाइड जो दे रखा है इसका जो सॉल होगा वो निगेटिवली चार्ज होगा, मतलब it is not a positively charge. तो हमारे क्वेश्चन नंबर 50 का आंसर आएगा क्या भाई, फर्स्ट। अगला दे रखा है the liquid liquid sol is known as. Liquid liquid sol का सीधा मतलब हो गया कि जो डिस्पर्स फेज है और डिस्पर्स मीडियम है दोनों के दोनों लिक्विड हों और उसे हम लोग लिक्विड लिक्विड सॉल बोलते हैं। और इसका Best एग्जांपल हमारा क्या होता है भाई, इमल्शन। इमल्शन एक ऐसा एग्जांपल है जिसमें जो डिस्पर्स फेज और डिस्पर्स मीडियम है, मतलब प्रक्षिप्त अवस्था और प्रक्षिप्त माध्यम, दोनों के दोनों ही क्या होते हैं भाई, लिक्विड स्टेट को बिलोंग करते हैं, इसलिए इमल्शन हमारा क्या होगा, करेक्ट आंसर। तो 51 का आंसर आएगा भाई क्या, इमल्शन। अगला क्वेश्चन है which one of the following is multi molecular colloid particle, निम्न में से कौन बहुआणविक कोलाइड है। बहुआणविक कोलाइड का मतलब जिसमें छोटे छोटे पार्टिकल, छोटे छोटे एटम्स आपस में मिलकर के कोलाइडल सॉल को जनरेट करें। और इसका Best एग्जांपल होता है गोल्ड सॉल। गोल्ड सॉल जो है वो मल्टी मॉलिक्यूलर कोलाइड के फॉर्म में आता है, जहां पर मॉलिक्यूल्स या एटम्स के एग्रीगेशन, एटम्स के जुड़ने की वजह से कोलाइडल अवस्था प्राप्त होती है। अगला क्वेश्चन हमारे पास है the volume of the colloidal particle VC as compare to the volume of solute particle in true solution VS could be. हमें दोनों के वॉल्यूम को कंपेयर करना है। कहला अगर कोलाइडी कण का आयतन वीसी है तो वास्तविक विलयों के कणों का आयतन वीएस की तुलना में कितना हो सकता है, उनके बीच में क्या रिलेशन आएगा। तो अगर हम लोग कोलाइडल सॉल्यूशन के बारे में बात करें, किसके बारे में भाई, कोलाइडल सॉल्यूशन के बारे में बात अगर हम लोग करते हैं तो कोलाइडल पार्टिकल के लिए जो डायमीटर होता है, डायमीटर का जो रेंज आता है वो हमारे पास आता है 10 से लेकर के 10 पावर 3 एंगस्ट्रॉम के बीच में। तो इसका अगर हम लोग रेडियस निकालें, लोअर लिमिट को अगर हम लोग पकड़ लें, ये लोअर लिमिट है और ये हायर लिमिट है, तो रेडियस इसकी कितनी हो जाएगी, रेडियस ऑफ कोलाइडल पार्टिकल हमारे पास कितना आ जाएगा, 10 बाई क्या भाई 2, लोअर लिमिट के हिसाब से, तो ये कितना आ जाएगा भाई 5, ठीक है, ये कितना आ जाएगा हमारे पास 5। और अगर हम लोग ट्रू सॉल्यूशन के बारे में बात करें तो ट्रू सॉल्यूशन में अगर हम लोग बात करते हैं तो ट्रू सॉल्यूशन के लिए जो रेंज हमारे पास हम लोगों ने डिसाइड किया है वो होता है 1 से लेकर के 10 एंगस्ट्रॉम के बीच में। और इसकी लोअर लिमिट कितनी हो गई भाई, इसकी लोअर लिमिट है हमारे पास कितनी, 1। तो अगर हम लोग इसको देखें तो ये कितना आ जाएगा, इसका रेडियस हमारे पास ट्रू सॉल्यूशन पार्टिकल का रेडियस आ जाएगा 1/2, ठीक है, इसको हम लोग लिख सकते हैं। अब अगर हमें दोनों के वॉल्यूम को कंपेयर करना है, दोनों के वॉल्यूम को आपस में कंपेयर करना है कि जो कोलाइडल का वॉल्यूम है मतलब वीसी अपॉन किसको कंपेयर करना है, वीएस, तो वीसी के लिए वॉल्यूम का मतलब हो गया रेडियस का क्यूब ले लें यहां पर, तो ये हो गया 10/2 का होल क्यूब divided by one by two का होल क्यूब, और यहां को सॉल्व करोगे तो वैल्यू आएगी कितनी भाई, टेन पावर थ्री अबाउट। तो दोनों के बीच का रिलेशन क्या आ गया, टेन पावर कितना भाई, थ्री। तो आंसर हमारा कौन सा करेक्ट हो गया बेटा, फोर्थ। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है कि the stability of the lyophilic sol is due to which of the following. द्रव्य स्नेही कोलाइड का स्थायित्व किन कारण के, किस कारण से संभव होता है? तो हमें पता है कि जो द्रव्य स्नेही कोलाइड है उसमें हम लोग बोलते हैं कि डिस्पर्स मीडियम, परिक्षिप्त अवस्था और परिक्षिप्त माध्यम दोनों के मध्य, डिस्पर्स मीडियम और डिस्पर्स स्पेस के बीच का इंटरेक्शन बहुत ज्यादा होता है, मतलब सॉल्वेशन बहुत अधिक होता है, जिसके कारण वो बहुत ज्यादा स्टेबल होते हैं। आंसर हमारा क्या बन जाएगा भाई, fourth, solvation of disperse medium, परिक्षिप्त माध्यम द्वारा विलायकन जो होता है वो बहुत अधिक होता है, जिसकी वजह से हमारे जो लायोफिलिक सॉल होते हैं वो क्या होते हैं भाई, हाईली स्टेबल। अगला है the peptization is, पेप्टीकरण क्या है? पेप्टीकरण में हम सभी को पता है कि हम लोग प्रेसिपिटेट को कोलाइड में कन्वर्ट करते हैं। एक Best एग्जांपल आपने पढ़ा होगा कि जो फेरिक हाइड्रोक्साइड होता है उसको हम लोग FeCl3 के पेप्टाइजर जिसे बोलते हैं वहां पर हम लोग डिसॉल्व करते हैं, जिसकी वजह से आयरन का या जो हमारे पास फेरिक हाइड्रोक्साइड का सॉल्ट क्रिएट होता है। तो हम लोग कह सकते हैं कि पेप्टाइजेशन में the conversion of precipitate into the colloid take place करता है। आंसर हमारा आ जाएगा 55 का क्या भाई, सेकंड। अगला है हमारे पास the potential difference between the fixed layer and diffuse layer having opposite charge is called. स्थायी आवेशित परत तथा विपरीत आवेशित परत के मध्य उत्पन्न कौन सा पोटेंशियल भाई? सिंपल सी बात है, आपको याद होगा ये हमारे पास एक फिक्स्ड लेयर होती है और यहां पर हमारे पास चार्ज आ जाता है, इन दोनों के बीच में मोशन की वजह से पोटेंशियल डिफरेंस जनरेट होता है और उस पोटेंशियल डिफरेंस को बोलते हैं इलेक्ट्रोकाइनेटिक पोटेंशियल। डिफ्यूज लेयर और फिक्स लेयर के बीच में होने वाला जो पोटेंशियल डिफरेंस डेवलपमेंट है, जिससे हम लोग कोलाइडल सॉल्व की स्टेबिलिटी के को भी एक्सप्लेन करने की कोशिश करते हैं, उसके लिए हमारे पास एग्जांपल उसका क्या है भाई, that is called the electrokinetic potential, और इसी को हम लोग जीटा पोटेंशियल भी बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है for the coagulation of 200 ml of arsenic sulphide sol 10 ml of 1 m NaCl is required, what is the coagulation value? Coagulation value को हमें कैलकुलेट करना है। कोएगुलेशन वैल्यू क्या होती है? एक लीटर सॉल्ट के लिए जो हमें कोएगुलेशन के लिए चाहिए इलेक्ट्रोलाइट की क्वांटिटी या मिलीमोल्स चाहिए, वही हमारी क्या होती है, कोएगुलेशन वैल्यू होती है। तो अगर हम लोग देखें तो इसके मिलीमोल्स कितने आ गए, millimole of millimole of NaCl कितने आ गए बेटा, मोलैरिटी दे रखी है कितनी, 1, और जो वॉल्यूम है वो कितना है 10, तो इसको हम लोग लिख सकते हैं इसके मिलीमोल कितने हो गए, 10 मिलीमोल। 10 मिलीमोल किसके लिए रिक्वायर्ड है भाई, 10 मिलीमोल 200 ml के लिए रिक्वायर्ड है। 200 ml salt के लिए कितना चाहिए भाई, 10 मिलीमोल। तो हमें 1000 ml या 1 लीटर के लिए कितना चाहिए होगा, 1000 ml salt के लिए कितना चाहिए होगा, 10 अपॉन 200।
इंटू क्या भाई, 1000। ठीक है भाई, यहां से अगर हम लोग डिवाइड कर ले तो हमारे पास वैल्यूएशन हमारे पास कितनी आ जाएगी भाई, सीधा सीधा दिख रहा है, ये हमारे पास कितना आ जाएगा 50। आंसर क्या हो जाएगा 50। तो कोएगुलेशन वैल्यू यहां पर NaCl के लिए कितनी है बेटा 50। अगला क्वेश्चन बेटा हमारे पास है, which of the following electrolytes had the highest coagulation value. Coagulation value ज्यादा है मतलब जो कोएगुलेटिंग पावर है वो क्या है भाई, कम। और उसके लिए हम लोग सीधे हार्डी सुलजे रूल को लगाते हैं, जिसमें आयन पर चार्ज कम होगा वो ऑब्वियस सी बात है उसको वो कम कोएगुलेशन करेगा। इसका मतलब अगर हम लोग यहां पर देखें तो सबसे कम चार्ज कहां पर आ रहा है, NaCl, मतलब NaCl का कोएगुलेशन जो वैल्यू होगा वो क्या होगा, सबसे ज्यादा, और इन सब के बीच में वो सबसे कम कोएगुलेशन या स्कंदन करने का काम करेगा। बेटा अगला क्वेश्चन है, एट सीएमसी मतलब critical micelle concentration the surfactant molecule. Critical micelle concentration पर जो सक्रिय कारक है, तल पर जो कारक है वो किसकी वजह से होता है भाई, मॉलिक्यूलर एसोसिएशन की वजह से। इसी वजह से हमारे पास सीएमसी या क्रिटिकल माइसेल कंसंट्रेशन संगुणन को होता है, मतलब मॉलिक्यूल क्या हो जाते हैं आपस में, क्या हो जाते हैं बेटा, एसोसिएट कोलाइड बना देते हैं, संगुणित कोलाइड बना देते हैं। इसका मतलब हमारा आंसर क्या आएगा बेटा, थर्ड। अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, among the following surfactant that will be form the micelles in aqueous solution at the lowest molecular concentration at ambient condition. Micelles के निर्माण के बारे में बात कर रहा है, तो इसके लिए एक छोटा सा कॉन्सेप्ट होता है कि किसी भी केमिकल मॉलिक्यूल का लायोफिलिक, लायोफोबिक पार्ट मतलब द्रव्य विरोधी पार्ट जितना बड़ा होगा उसकी वो जो है वो संगुणित कोलाइड या जो हमारे पास मिसेल्स हैं उनका निर्माण बड़ी आसानी से कर लेगा। और यहां पर अगर हम लोग देखें तो सबसे बड़ा जो लायोफोलिक, लायो, लायोफिलिक पार्ट, लायोफोबिक पार्ट है वो किसका है भाई, द्रव्य विरोधी पार्ट किसका है, फोर्थ का। मतलब ये सबसे lowest molecular mass, lowest molecular concentration पर मिसेल्स का फॉर्मेशन एक्वस सॉल्यूशन में कर सकता है। यहां पर है the heat evolve in the chemoabsorption lie in the range. Chemoabsorption या रासायनिक अधिशोषण में उत्सर्जित ऊष्मा का परास क्या है, और वो परास हम सभी को मालूम है कितना होता है भाई, 80 से 240 किलो जूल पर मोल। मतलब हमारा आंसर क्या आएगा भाई, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the electrical charge on colloidal particle is indicated by. किसी भी कोलाइडल पार्ट पर अगर हमें चार्ज को इंडिकेट करना है, उसके जो चार्ज है वो किस टाइप का चार्ज है, तो उसके लिए हम लोग एक यूट्यूब यू शेप ट्यूब लेते हैं, यहां पर हम लोग इलेक्ट्रिकल फील्ड को लगाते हैं और इस फिनोमेना को हम लोग क्या बोल देते हैं भाई, इलेक्ट्रोफोरेसिस। मतलब वैद्युत कण संचालन के द्वारा हम लोग किसी भी कोलाइड के अंदर उपस्थित या कोलाइड पर उपस्थित वैद्युत आवेश को आइडेंटिफाई कर सकते हैं, बता सकते हैं कि उस पर पॉजिटिव चार्ज है या उस पर क्या है भाई, नेगेटिव चार्ज। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the volume of Gases, ammonia दे रखा है, carbon dioxide, hydrogen, adsorb 1 gram of charcoal. हमें एक ऑर्डर डिसाइड करना है, तो यहां पर हम लोग यूज करते हैं कि जिस गैस मॉलिक्यूल के अंदर इंटरमॉलिक्यूलर फोर्सेस ज्यादा हैं और जहां पर सबसे पहले हम लोग हाइड्रोजन बॉन्डिंग को कंसर्न करते हैं, तो हम लोग बोलते हैं कि अमोनिया के केस में हाइड्रोजन बॉन्डिंग हो रही है, CO2 और H2 दोनों के दोनों नॉन पोलर मॉलिक्यूल हैं, दोनों के दोनों क्या है, नॉन पोलर मॉलिक्यूल, और नॉन पोलर मॉलिक्यूल के लिए अगर मास ज्यादा है तो मॉलिक्यूलर इंटरेक्शन ज्यादा होगा, मतलब सबसे ज्यादा अधिशोषण, सबसे ज्यादा एडजॉर्प्शन अमोनिया का होगा हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से। CO2 और H2 दोनों के दोनों नॉन पोलर मॉलिक्यूल हैं, लेकिन CO2 का मोलर मास ज्यादा है और H2 का मोलर मास कम है, इस वजह से मॉलिक्यूलर अट्रैक्शन CO2 में ज्यादा और H2 में क्या होगा, कम, जिसकी वजह से हमारा ऑर्डर कौन सा करेक्ट होगा भाई, थर्ड सबसे ज्यादा अधिशोषण होगा अमोनिया का, उसके बाद एडजॉर्प्शन होगा किसका भाई, CO2 का, उसके बाद एडजॉर्प्शन होगा किसका भाई, O2 का। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, Briggs arch method is involve. Briggs arch method को हम लोग बेसिकली मेटल कोलाइड के फॉर्मेशन के लिए यूज करते हैं। यहां पर हम लोग एक वाटर बॉथ को ले लेते हैं, यहां पर हम लोग आइस को रख देते हैं और यहां पर मेटल रॉड के थ्रू स्पार्क क्रिएट करते हैं, और इस स्पार्क की वजह से क्या होता है, जो कोलाइड है उनका जनरेशन होता है। सबसे पहले तो क्या होता है भाई, हम लोग कह देते हैं कि परिक्षेपण हो रहा है, मतलब डिस्पर्शन हो रहा है, और उसके बाद पार्टिकल आपस में क्या होते हैं भाई, जुड़ना चालू हो जाते हैं। तो हम लोग बोल सकते हैं कि डिस्पर्शन भी होता है और कंडेंसेशन भी होता है, मतलब आंसर कौन सा हो जाएगा भाई, थर्ड, परिक्षेपण के साथ साथ संघनन भी होता है ब्रिडिक्स आर्च मेथड में, जिसके थ्रू हम लोग मेटल कोलाइड को जनरेट करते हैं। अगला क्वेश्चन है बेटा हमारे पास, which of the wrong in case of the enzyme catalysis. Enzyme उत्प्रेरण के संदर्भ में कौन सा कथन गलत है? एंजाइम उत्प्रेरण में स्पेसिफिक होता है, बिल्कुल सही है, एक पीएच रेंज डिसाइड होती है। हम लोग बोलते हैं कि भाई एंजाइम्स ऑलवेज रिएक्टेंट्स की रिएक्टेंट की एक्टिवेशन एनर्जी को क्या कर देते हैं, डिक्रीज, जिसकी वजह से रेट क्या हो जाती है, इंक्रीज। मतलब जो आंसर फोर्थ है, enzyme raises the activation energy, ये सरासर गलत है। एंजाइम हर समय जो एक्टिवेशन एनर्जी है उसको डिक्रीज करके रेट ऑफ रिएक्शन को क्या करेगा भाई, बढ़ा देगा। मतलब आंसर फोर इनकरेक्ट है हमारे पास, और हमारा आंसर हो जाएगा क्या भाई, 65 का फोर्थ। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, the rate of physical adsorption increases with, भौतिक अधिशोषण की दर में वृद्धि होती है। भौतिक अधिशोषण के लिए सीधा सीधा बोलते हैं कि भाई जैसे जैसे टेम्परेचर को बढ़ाओगे भौतिक अधिशोषण x अपॉन एम जो है वो टेम्परेचर के बढ़ने के साथ डिक्रीज करेगा। जैसे टेम्परेचर बढ़ाओगे तो डिक्रीज करेगा, टेम्परेचर कम करोगे तो अधिशोषण ज्यादा होगा। मतलब ताप में कमी के साथ टेम्परेचर को डिक्रीज करने पर फिजिकल एडजॉर्प्शन का जो रेट है वो क्या करता है बेटा, इंक्रीज। तो आंसर हमारा कौन सा करेक्ट होगा, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, which enzyme is convert the starch into maltose.
स्टार्च को हमें किसमें कन्वर्ट करना है? माल्टोज। और स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करने का सबसे बढ़िया एंजाइम कौन सा है भाई? डाइस्टेज। हालांकि एमाइलेज भी कर सकता है, लेकिन यहां पर हमारे पास ऑप्शन क्या दे रखा है? डाइस्टेज। एनसीईआरटी में भी डाइस्टेज ही हमारे पास गिवन है, तो हम लोग बोलेंगे भाई अगर हमें स्टार्च को माल्टोज में कन्वर्ट करना है तो the enzyme specified for this reaction is diastase enzyme. अगला दे रखा है among the electrolyte Na2SO4, CaCl2, Al2SO4, NH4Cl, which is the most effective coagulating reagent? जिसका चार्ज ज्यादा, जिससे नंबर ऑफ चार्ज ज्यादा प्रोड्यूस हो रहा है, वो बेहतर एक स्कंदन कर सकता है, कोएगुलेटिंग रीजेंट की तरह कर सकता है। हमारा आंसर कौन होगा भाई? Al2SO4 whole thrice, क्योंकि ये बनाएगा twice of Al3 positive plus thrice of SO4 minus two, जिसकी वजह से सबसे बेहतर कोएगुलेशन किसके थ्रू होगा? एल्यूमिनियम सल्फेट के थ्रू। अब यहां पर हमारा अगला क्वेश्चन है, the Tyndall effect is observed only when the following conditions are satisfied. Tyndall प्रभाव तभी संभव है जब निम्नलिखित में से कौन सी कंडीशंस क्या हो रही भाई? सेटिस्फाइड। तो भैया देखो जरा यहां पर बी ऑप्शन देखना जरा, दिया हुआ है the diameter of the disperse particle is not much smaller than the wavelength of the light. जो डिस्पर्स पार्टिकल है उनका जो डायमीटर होना चाहिए, उनका डायमीटर और जो हम लोग वेवलेंथ डाल रहे हैं उनके बीच में ज्यादा डिफरेंस नहीं होना चाहिए, बिल्कुल सही बात है। फोर्थ आंसर देखना, the reflective index of the disperse phase and disperse medium is different gently mean magnitude. परिचित प्रवस्था और परिचित माध्यम के अपवर्तनांक का परिमाण बहुत भिन्न हो, दोनों के दोनों ही अलग होना चाहिए, तभी हमारा पास अनइक्वल बम्बार्डमेंट पॉसिबल होगा, मतलब टिंडल प्रभाव संभव होगा। मतलब आंसर क्या हो जाएगा भाई? सेकंड। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the solution of Na2SO4 in water, inert electrode पर इलेक्ट्रोलाइसिस कराया है, तो कैथोड और एनोड पर उत्पाद क्रमशः हमें बताने हैं, कैथोड और एनोड के उत्पाद हमें बताने हैं, ठीक है। तो अगर मैं Na2SO4 को डिसोसिएट कराऊं तो Na2SO4 dissociate होके बनाएगा क्या बेटा? Twice of Na positive plus SO4 minus two, साथ ही साथ वाटर डिसोसिएट होगा, वाटर डिसोसिएट होके क्या बनाएगा बेटा? ट्वाइस ऑफ H positive, इसके दो मोल्स ले लेते हैं, प्लस क्या भाई? Twice of OH negative. अब हमारे पास दो कटायन हैं और दो क्या हैं? एनायन। सिंपल सी बात है, जिसका एसआरपी, जिस कटायन का एसआरपी क्या होगा भाई ज्यादा, उसका वो इलेक्ट्रोड पर मुक्त होगा, और जिस एनायन का हम लोग बोलते हैं भाई एसआरपी क्या होगा कम, तो OH निगेटिव आसानी से रिड्यूस हो सकता है। मतलब बोल सकते हैं कि एनोड पर हमारा twice of OH negative convert हो जाएगा H2O plus half O2, और साथ में निकालेगा क्या भाई दो इलेक्ट्रॉन, जबकि कैथोड पर कैथोड पर हमारा हाइड्रोजन आएगा, twice of H positive, accept करेगा दो इलेक्ट्रॉन और प्रोड्यूस कर देगा भाई H2। तो कैथोड पर मुक्त गैस क्या है भाई? हाइड्रोजन, और एनोड पर मुक्त गैस क्या है भाई? ऑक्सीजन। और यही हमसे क्रमशः उत्पाद पूछे हैं, रिस्पेक्टिवली उत्पाद पूछे हैं। तो कैथोड पर कौन आया भाई? H2, और एनोड पर कौन आया? O2। मतलब आंसर कौन सा करेक्ट होगा बेटा? थर्ड। थर्ड आंसर हमारा क्या आएगा भाई? Correct answer. यहां पर हमारे पास दे रखा है, गिवन डेटा है 25 डिग्री सेंटीग्रेड टेम्परेचर पर Ag I negative AgI electrode potential हमारे पास ये गिवन है, ठीक है, इलेक्ट्रोड पोटेंशियल की वैल्यू गिवन है, और यहां पर हमारे पास है Ag से ये बनाना, और हमें क्या कैलकुलेट करना है बेटा? Ksp। अगर हम लोग Ksp की इक्वेशन लिखें तो क्या लिखेंगे भाई? AgI convert in form of Ag positive plus I negative. अब इन दोनों इक्वेशन से हमें इस इक्वेशन को क्रिएट करना है। इस इक्वेशन को क्रिएट करने का सीधा मतलब हो गया, अगर मैं इस वाली इक्वेशन को उल्टा कर दूं, मतलब क्या लिख दूं बेटा मैं? AgI plus one electron convert in form of Ag plus I negative. तो पोटेंशियल इसका कितना हो जाएगा भाई? ई नॉट बराबर minus zero point one five two. Clear है? ओके। और दूसरी इक्वेशन हमारे पास है Ag, it is convert in form of क्या दिया हुआ है बेटा? Ag positive plus one electron. और इन दोनों इक्वेशन को अगर अब हम लोग ऐड कर देते हैं तो हमें क्या मिल जाएगा भाई? Ag से Ag निपट गया, ठीक है, और ये क्या मिल गया भाई? एक इलेक्ट्रॉन से एक इलेक्ट्रॉन निपट गया, तो हमारे पास क्या आ गया? AgI convert in form of Ag positive plus क्या भाई? I negative. मतलब हमारे पास हमारी टारगेट इक्वेशन जो सॉल्युबिलिटी प्रोडक्ट को कैलकुलेट करने के लिए करना है वो मिल गया। अब इस रिएक्शन का अगर हम लोग पोटेंशियल निकालें तो पोटेंशियल क्या हो जाएगा? ये पोटेंशियल प्लस ये पोटेंशियल, मतलब क्या आ जाएगा? माइनस बाहर ले लेते हैं, अंदर ले लेते हैं zero point one five two plus zero point eight double zero, और ये हमारे पास वैल्यू आ जाएगी कितनी बेटा? जीरो पॉइंट माइनस का जीरो पॉइंट नाइन फाइव टू, ये हमारे पास पोटेंशियल आ गया, ठीक है। अब जब ये पोटेंशियल हमें मिल जाएगा तो हम लोग सीधे इक्वेशन लगा सकते हैं केएसपी के लिए। क्या लिखोगे भाई? E बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon N log of क्या लेते हैं बेटा? Q, ठीक है, क्योंकि इक्विलिब्रियम कंडीशन है तो ई सेल जीरो हो गया, और ई सेल जीरो होने का मतलब ये वैल्यूएशन इधर आ गई, तो ये बन गया ई नॉट बराबर zero point zero five nine one upon one, क्योंकि एक इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज है, लॉग ऑफ क्या ले लिया बेटा? केएसपी।
ठीक है, अब हमारे पास ई नॉट की वैल्यू दे रखी है, ई नॉट की वैल्यू हमने क्या निकाली है, माइनस का हमारे पास कितना है 0.952, तो सीधे आ जाएगा हमारे पास लॉग ऑफ केएसपी बराबर, केएसपी बराबर minus zero point nine five two upon ये वैल्यू इधर आ जाएगी 0.0591, और इसको सॉल्व करोगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा माइनस का 16.13। क्लियर है बेटा? केएसपी ऑफ BaSO4 हमारे पास है 1 into ten power minus ten. If the molar conductance of Ba2 positive and sulphate ions are 64 and 80 respectively, then the specific conductance. बेटा स्पेसिफिक कंडक्टेंस का मतलब आप लोगों ने पढ़ा होगा, मोलर कंडक्टेंस बराबर होता है कप्पा इंटू 1000 अपॉन एस। ठीक है, एस की जगह पर हम लोग एस को ले लेते हैं कंसंट्रेशन के फॉर्म में सेचुरेशन पॉइंट पर। ठीक है, तो सबसे पहले हमें यहां पर चाहिए क्या, हमें चाहिए यहां पर क्या निकालना है, स्पेसिफिक कंडक्टेंस, मतलब हमें कप्पा की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। कप्पा की वैल्यू कैलकुलेट करने के लिए हमें चाहिए क्या, एस चाहिए और लैम्डा चाहिए। लैम्डा एम को कैलकुलेट करना है, तो लैम्डा एम ऑफ BaSO4 बराबर आ जाएगा बेटा lambda of Ba2 positive plus lambda of SO4 minus two. ठीक है, तो ये हमारे पास कितना दे रखा है, Ba का दे रखा है 64 और ये हमारे पास कितना है बेटा 80, तो ये हो गया हमारे पास टोटल 144। ये तो हमारे पास आ गई सीधे सीधे लैम्डा। अब हमें चाहिए S, तो अगर हम लोग BaSO4 को डिसोसिएट कराएं तो BaSO4 dissociate होता है, किसमें डिसोसिएट होगा बेटा, Ba2 positive plus SO4 minus two में। ठीक है, तो इसका S आएगा और ये भी क्या आएगा S, तो KSP इसका कितना आ जाएगा, KSP बराबर आ जाएगा बेटा क्या, S square, तो S बराबर आ जाएगा अंडर रूट ऑफ KSP। ठीक है बेटा, KSP कितना दे रखा है, 1 into ten power minus ten, तो ये हो गया 1 इंटू टेन पावर माइनस टेन, और इसका अगर हम लोग रूट ले लेंगे तो आंसर क्या आ जाएगा, टेन पावर माइनस फाइव। चलो भाई, अब अपने पास दोनों वैल्यू मिल गई, एस भी मिल गया है और लैम्डा भी मिल गया है। तो अब अगर हमें कप्पा निकालना है तो कप्पा बराबर क्या आ जाएगा बेटा, lambda M into S divide by क्या बेटा, 1000। लैम्डा एम कितना गिवन है बेटा हमारे पास, हमने निकाला है 144। ठीक है, ये कितना गिवन है, S ten power minus five upon ten power या 1000 कर दिया, तो ये वैल्यूएशन कितनी आ गई, 144 into tens power minus क्या हो गया बेटा एट। तो हमारा आंसर कौन सा करेक्ट हो जाएगा, second. Second is the correct answer. हमारे पास इस क्वेश्चन में दे रखा है the EMF of the following three galvanic cell. तीन गैल्वेनिक सेल दे रखे हैं और दो तीनों के तीनों हमारे पास जो सेल है वो जिंक और कॉपर के साथ में है। मतलब पहले तो हम लोग इसकी एक इक्वेशन लिख लेते हैं। अगर हम लोग इसकी नर्स्ट इक्वेशन लिखें तो ये हमारे पास क्या है भाई, प्रोडक्ट, और ये हो गया ये। तो इसका हमारे पास आ जाएगा ई सेल बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon N. N की वैल्यू को, एन की वैल्यू सभी के लिए है, एन आ जाएगा ये। लॉग ऑफ क्या आ जाएगा बेटा, Z N two positive upon concentration upon क्या भाई, C U two positive concentration. ठीक है, तो अगर मैं फर्स्ट सेल में बात करूं तो दोनों का कंसंट्रेशन कितना है, वन वन। अगर दोनों का कंसंट्रेशन वन वन है तो पहले केस में मैं ई वन लिख सकता हूं, ई वन बराबर आ जाएगा क्या भाई, ई not. Clear है, क्योंकि कंसंट्रेशन वन वन हो गया तो पूरा कैंसिल आउट हो जाएगा बेटा। ई, अब हम लोग जेड टू ले लेते हैं, second concentration. Second concentration Z N की हमारे पास है पॉइंट वन और सी यू की है वन। तो यहां पर हमारे पास आ गया ई टू बराबर E naught minus zero point zero five nine one upon two, number of electron का exchange, log of tens power minus one जो कि जिंक की कंसंट्रेशन है अपॉन सी यू की कंसंट्रेशन टू पॉजिटिव की कंसंट्रेशन वन है। टेंस पावर माइनस वन बाहर आएगा तो ये हो जाएगा पॉजिटिव, मतलब ई not plus x के टर्म्स में वैल्यू आएगी। अगर अब हम लोग ले लेते हैं ई थ्री, ये बेटा आगे आ जाएगा ना तो प्लस हो जाएगा, तो हम लोग इसको कैलकुलेट करने की जरूरत नहीं क्योंकि ऑर्डर डिसाइड करना है। पहला हमने ले लिया ई वन बराबर ई नॉट, दूसरा आ गया ई टू बराबर ई not plus x, क्योंकि पावर अगर आगे आएगा माइनस वाला तो वो पॉजिटिव हो जाएगा। अगर हम लोग ई थ्री कैलकुलेट करते हैं तो ई थ्री बराबर क्या आ गया भाई हमारे पास, ई थ्री ये दे रखा है वन और ये है ten zero point zero one, ठीक है जीरो पॉइंट वन, तो ये आ जाएगा हमारे पास E naught minus zero point zero five nine one upon two log of zinc की कंसंट्रेशन कितनी है one upon tens power minus one. Tens power minus one ऊपर जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा और पॉजिटिव वैल्यू आगे आएगी तो ये वैल्यूएशन आ जाएगी ई थ्री बराबर ई not minus x. पहली वैल्यू ई वन बराबर ई नॉट, दूसरी वैल्यू ई टू बराबर ई not plus x के टर्म्स में, और तीसरी वैल्यू ई थ्री बराबर E naught minus of X. मतलब सबसे कम वैल्यू हमें कौन सी मिल रही है ई थ्री, सबसे ज्यादा वैल्यू क्या मिल रही है ई टू, और उनके बीच की वैल्यू क्या है ई वन। तो हमारा आंसर कौन सा करेक्ट होगा, ई टू सबसे ज्यादा, then E one, then E three. Clear है बेटा। अगला क्वेश्चन है हमारे पास, If E naught for conversion of ClO negative to Cl negative, ClO negative से हमने क्या बनाया, Cl negative, मतलब मैं यहां से यहां गया, इसके लिए हमारे पास है 0.71, ठीक है। उसके बाद बोला है अगर मेरे को ClO negative से Cl negative बनाना है, मेरे को यहां से कहां जाना है बेटा, यहां पर, तो मेरे को क्या निकालना है, E नॉट की वैल्यूएशन को कैलकुलेट करना है, क्योंकि वो वैल्यू हमारे पास क्या दे रखी है, एक्स। अब देखो बेटा, जब हम लोग यहां से यहां गए तो ये आया और साथ में हमारे पास ये वाला पार्ट आ गया, आ रहा भाई। सबसे पहले हम लोग एन फैक्टर निकाल लेते हैं। ClO3 negative से अपने को क्या बनाना है, Cl negative. यहां पर क्लोरीन का ऑक्सीडेशन नंबर कितना हो गया भाई, प्लस फाइव, और यहां पर क्या है, माइनस वन, मतलब एन फैक्टर इसका कितना आ गया बेटा, सिक्स, ठीक है। अब जरा देखते हैं यहां से यहां ClO negative से क्या बनाया भाई, हाफ Cl2, सही है। यहां पर कितनी थी वैल्यू, प्लस वन, और यहां पर वैल्यू क्या है, जीरो, मतलब ये n बराबर इसका कितना आ गया हमारे पास, कितना बेटा, वन। और दूसरा हमारे पास क्या दे रखा है भाई, Cl2 negative से अगर हम लोग ClO negative से Cl negative की तरफ जा रहे हैं तो यहां पर हमारे पास Cl2 से अगर हम लोगों ने ClO negative की तरफ चेंज किया तो हमें एन फैक्टर की वैल्यू को कैलकुलेट करना है। यहां से यहां तक का चेंज कितना है, Cl2 half convert in form of Cl negative, तो यहां पर अगर देखें तो ये कितना है, जीरो, और यहां पर क्या है, वन, तो यहां पर भी एन फैक्टर कितना हो गया, ये हमारा प्लस वन से जीरो, ठीक है, ठीक है। यहां से कितना आ गया ये हमारे पास, ये भी वैल्यूएशन कितनी आ गई, एन बराबर वन। अब अगर हम लोग यहां से वैल्यूएशन देखें, यहां से लेकर के ClO negative से हम लोग को जाना किधर है, इधर, तो ये कन्वर्जन तो हमारे पास 0.17 के टर्म्स में है। यहां से यहां देख लेते हैं, अगर मैं ClO3 negative से क्या बना रहा हूं भाई, ClO negative बना रहा हूं, यहां पर कितना था बेटा, प्लस फाइव, और यहां पर क्या आ गया भाई, प्लस वन, मतलब n बराबर कितना हो गया, चार। मतलब अगर इस इक्वेशन और इस इक्वेशन को ऐड कर दिया जाए तो हमारे पास फाइनल इक्वेशन मिल जाएगी, ठीक है ना भाई। तो जरा देखो, इस इक्वेशन से हम लोग फाइनल इक्वेशन निकालते हैं तो हम लोग लिख सकते हैं क्या भाई, ClO3 negative convert in form of ClO negative, उसके बाद अगला हमारे पास आ गया क्या भाई, ClO negative convert in form of Cl negative, ये Cl negative है, ठीक है। अगर दोनों को हम लोग ऐड कर दें तो यहां पर N1 अभी कितना निकाला था बेटा, यहां पर प्लस फाइव था और यहां पर क्या था, प्लस वन, तो n बराबर कितना था, चार, यहां पर क्या था भाई, प्लस वन, यहां पर क्या हुआ माइनस, यह हमारे पास Cl negative के टर्म्स में आ गई वैल्यू, तो प्लस वन से हम लोग कहां गए भाई, माइनस वन, तो n बराबर कितना आ गया बेटा, दो आ गया, ठीक। दोनों को अगर ऐड कर दें तो क्या मिल गया, ClO3 negative, ये और ये कैंसिल आउट हो गए, कन्वर्ट किसमें भाई, Cl negative, और यहां पर n बराबर कितना आ गया बेटा, छह।
ठीक है, इसके लिए पोटेंशियल हमारे पास कितना था, 0.54। इसके लिए पोटेंशियल कितना है बेटा हमारे पास गिवन है 0.71। तो यहां पर हम लोग लिख सकते हैं डेल जी बराबर del G one plus del G two. Del G निकालना है तो यहां पर 6 हो गया, into F into potential calculate करना है, del G one, del G one ये ले लेते हैं, तो इसका एन बराबर कितना है 4, 4 इंटू एफ, बाहर माइनस पूरे के लिए साथ में ले लेते हैं, ये बाहर माइनस ले लिया हम लोगों ने, 4 इंटू हमारे पास कितना बेटा 0.54 प्लस पूरा बाहर माइनस है, और ये हो गया हमारे पास कितना चेंज 2 का, तो 2 into F into zero point seven one. इसको इसको जब हम लोग सॉल्व कर लेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 0.6। क्लियर है बेटा? दिया हुआ है the voltaic cell constructed in the based of the following equation. ये हमारे पास वोल्टिक सेल है और इस वोल्टिक सेल को हमारे पास गिवन है। ये सेल कुछ इस तरह से बनेगा, PB oblique PB two positive anode पर आ जाएगा, और ये आ जाएगा हमारे पास क्या भाई SN two positive oblique क्या भाई SN, ये कैथोड पर आ जाएगा। तो सबसे पहले तो हम लोग इसका ई नॉट निकाल लेते हैं। ई नॉट ऑफ सेल कितना हो जाएगा बेटा हमारे पास, PB से PB two positive given है, कितना भाई 0.126 प्लस ये गिवन है हमारे पास SN से SN two positive. हमें चाहिए क्या SN two positive से क्या चाहिए भाई SN, मतलब उल्टा कर दो तो अंदर आ जाएगा माइनस का 0.136। इसको सॉल्व कर लोगे तो वैल्यू आ जाएगी माइनस की 0.01, ये हमारे पास ई आ गया। ठीक है, अब इसको अगर हम लोग लिखें तो इसका लिख लेंगे, इसकी कंसंट्रेशन ई सेल कितना दे रखा है, लिखा जाएगा ई सेल बराबर E naught cell minus zero point zero five nine one upon N log of, भाई देखो concentration of anode PB two positive, ठीक है बेटा, upon concentration of cathode S N two positive. ठीक है, ई सेल हमारे पास कितना गिवन है बेटा, प्लस का 0.22, तो ये हो गया प्लस का 0.22। ई नॉट सेल हमने कितना निकाला, माइनस का 0.01 minus 0.0591 upon 2, number of दो इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज है, log of PB2 positive concentration चाहिए, SN2 positive concentration क्या दे रखी है 1, और इसको सॉल्व करके PB2 positive की कंसंट्रेशन निकालोगे तो आंसर आएगा क्या बेटा, सेकंड। अगला क्वेश्चन हमारे पास है, the mass of the copper deposited from the solution passing from the Cu2S, current हमारे पास दे रखा है zero point, uh, two point five ampere और टाइम हमारे पास है 6 मिनट का। ठीक है, तो W बराबर हम लोग यूज करते हैं MIT upon N into nine six five double zero, ठीक है। मोलर मास कॉपर का 63.5, ठीक है। उसके बाद हमारे पास 63 हो गया हमारे पास कॉपर का मोलर मास, ये हो गया हमारे पास क्या भाई 63। एम्पियर करंट कितनी है 2.5, टाइम कितना दे रखा है 6 मिनट, तो 6 इंटू क्या कर दिया भाई 60 डिवाइड बाई एन की वैल्यू क्या हो गई 1 इंटू nine six five double zero, और इसको सॉल्व कर लोगे तो आंसर हमारे पास W बराबर आ जाएगा क्या भाई 0.6 ग्राम। अब बेटा हमारे पास इक्वेशन है from the following standard electrode potential. Electrode potential है Cu2 positive से Cu और हमारे पास है Cu2 positive से Cu positive, ठीक है। कैलकुलेट this equation, इस इक्वेशन के लिए हमें इक्विलिब्रियम कांस्टेंट चाहिए, तो हम लोगों को पता है इक्विलिब्रियम कांस्टेंट के लिए हम लोग यूज करते हैं ई नॉट बराबर 0.0591 अपॉन एन लॉग ऑफ क्या भाई के। तो ओवरऑल हमें ई नॉट की वैल्यू कैलकुलेट करनी है और उससे हम लोग इक्विलिब्रियम कांस्टेंट को कैलकुलेट कर सकते हैं, ठीक है। तो सबसे पहले ई नॉट कैलकुलेट करना है, तो ई नॉट हमारे पास क्या क्या है, जो इक्वेशन दे रखी है वो किसके फॉर्म में, एक तो Cu किसमें कन्वर्ट हो गया भाई Cu positive plus one electron, और ये हमारे पास हो गई एनोड सेल रिएक्शन, ठीक है। उसके बाद दूसरा हमारे पास क्या आ गया भाई Cu2 positive, एक इलेक्ट्रॉन लेगा और कन्वर्ट होके क्या बना देगा भाई Cu positive, और ये हमारे पास हो गई cathode cell reaction. Anode cell reaction, cathode cell reaction के लिए अगर हम लोग देखें तो हमारे पास डेटा गिवन है, मतलब ये हमारे पास क्या है भाई ई कैथोड हमारे पास कितना दे रखा है प्लस का 0.15। अब हमें निकालना है ई एनोड को, किसको कैलकुलेट करना है बेटा ई एनोड को। ई एनोड को अगर हमें कैलकुलेट करना है तो हमें चाहिए ये, मतलब इस वाली इक्वेशन, ऊपर वाली इक्वेशन से इस वाली इक्वेशन को अगर हम लोग सब्ट्रैक्ट कर दें, तो अगर हम लोगों को इसका इक्वेशन का निकालना है तो हम लोग लिख सकते हैं इसका इलेक्ट्रॉन ये आ जाएगा ई ऑफ एनोड बराबर, इस वाली इक्वेशन को सब्ट्रैक्ट करना है, दो इलेक्ट्रॉन है तो इसको लिख सकते हैं माइनस ऑफ टू इंटू क्या भाई 0.34 प्लस 0.15, ये वैल्यूएशन निकालोगे तो आएगा माइनस का 0.53, ठीक है। तो इस इक्वेशन का अगर हम लोग ई नॉट निकालेंगे तो इस इक्वेशन का ई नॉट हमारे पास कितना मिल जाएगा माइनस का 0.53 प्लस 0.15, और ये वैल्यू आ जाएगी माइनस का 0.38, और माइनस के 0.38 को यहां पर पुट कर देते हैं, और एन की वैल्यू तो हमारे पास ऑलरेडी कितनी दे रखी है वन के टर्म्स में आ रही है, एक ही इलेक्ट्रॉन का एक्सचेंज है, तो ये हो जाएगा minus 0.38 into one upon 0.0591 is equal to log of क्या भाई के, और इसको सॉल्व करोगे तो के बराबर आएगा anti log Anti log minus zero point three eight divided by zero point zero five nine one, ठीक है भाई। और माइनस का zero point zero five nine one को जब सॉल्व कर लेंगे हम लोग तो ये वैल्यूएशन हमारे पास आ जाएगी three point seven two into ten power minus seven. Clear है? क्वेश्चन गिवन है the specific conductance of zero point zero M solution of acetic acid was found to be zero point zero one six two. Calculate the degree of dissociation of acid, the molar conductance of the acetic acid at infinite dilution, ये गिवन है, ठीक है। ये हमारे पास इन्फिनाइट डाइल्यूशन पर मोलर कंडक्टेंस हमारे पास क्या है भाई, गिवन है। और यहां से हमें क्या निकालना है, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। तो सभी को पता है फॉर्मूला होता है lambda m upon lambda m infinity into क्या भाई हंड्रेड। और यहां से हम लोग क्या निकाल लेते हैं, डिग्री ऑफ डिसोसिएशन के टर्म्स की वैल्यू। अब हमारे पास इंफिनिटी वैल्यू दे रखी है कितनी भाई, three nine zero point six into ten power minus four. अब हमें लैम्डा एम निकालना है, तो लैम्डा एम के लिए फॉर्मूला यूज कर लें, लैम्डा एम बराबर kappa into one thousand upon molarity, ठीक है भाई। कप्पा कितनी दे रखी है इसकी, कप्पा हमारे पास गिवन है, कप्पा के टर्म्स में हमारे पास वैल्यूएशन है, इसको एक हज़ार को यूज नहीं करेंगे क्योंकि मीटर के स्क्वायर के, तो एक, एक हज़ार को यूज करने की जरूरत नहीं है। सीधे हम लोग लिख सकते हैं कप्पा अपॉन क्या भाई, मोलैरिटी। यहां से हम लोग लैम्डा एम निकाल लेंगे और लैम्डा एम को हम लोग पुट करेंगे इस इक्वेशन में, तो हमारे पास आंसर आ जाएगा फोर पॉइंट वन सेवन। समझ आ रहा है? सबसे पहले लैम्डा एम निकालेंगे। लैम्डा एम क्यों निकालेंगे भाई, लैम्डा एम निकालने के लिए हम लोग फॉर्मूला यूज करेंगे lambda m is equal to kappa upon molarity. Lambda m is equal to क्या ले लेंगे भाई, कप्पा अपॉन मोलैरिटी। वन थाउजेंड नहीं यूज करेंगे क्योंकि मीटर स्क्वायर में गिवन है। और यहां से लैम्डा एम निकालेंगे, लैम्डा एम को इस वाली इक्वेशन में पुट करेंगे तो हमारे पास आंसर आएगा four point seven one seven percentage में। क्लियर है? अगला क्वेश्चन हमारे पास गिवन है, calculate the volume of the gas liberate at anode at STP during the electrolysis of CuSO4। Current हमारे पास I दे रखा है वन एम्पियर, टाइम हमारे पास है सिक्सटीन मिनट, तो सिक्सटीन इंटू सिक्सटी प्लस भाई क्या है फाइव सेकेंड, ये हमारे पास हो गया टाइम इन सेकेंड, ठीक है। अब CuSO4 में तो सबसे पहले तो ये देखेंगे भाई कौन सी गैस जा रही है, तो CuSO4 dissociate हुआ, क्या बना Cu2 positive plus SO4 minus two, water dissociate हुआ, क्या बना भाई twice of H positive plus क्या भाई ट्वाइस ऑफ OH निगेटिव। कहां पर बोला है कि एनोड पर कौन सी गैस आई, तो एनोड पर डिस्चार्ज ये होंगे, इनमें से डिस्चार्जिंग किसकी होगी भाई, OH निगेटिव की डिस्चार्जिंग होगी, मतलब OH निगेटिव डिस्चार्ज होगा, OH निगेटिव डिस्चार्ज होगा। OH निगेटिव अगर डिस्चार्ज हो रहा है तो twice of OH negative convert in form of H two O plus one upon two क्या भाई O two, यही तो होता है ना हमारे पास, ठीक। मतलब ऑक्सीजन गैस डिस्चार्ज हो गई है, कंफर्म हो गया। अब जो गैस डिस्चार्ज हो रही है उसका वॉल्यूम निकालना है, तो वॉल्यूम ऑफ गैस जो डिस्चार्ज हुई बराबर molar volume that is 22.4 into I 1 ampere. हमारे पास टाइम कितना दे रखा है, टाइम हमारे पास है 16 इंटू 60 प्लस क्या भाई 5 सेकेंड डिवाइडेड बाई हमारे पास एन की वैल्यू 4 इंटू क्या भाई 96500, ठीक है। इसको सॉल्व करोगे आंसर हमारे पास आ जाएगा 56 ml। Clear है? बोला during the electrolysis of concentrated brine solution the amount of chlorine produced, ठीक है भाई, जब क्लोरीन की डिस्चार्जिंग होगी तो ट्वाइस ऑफ Cl negative क्या बनाएगा भाई Cl2 plus two electrons, two electrons मतलब दो फैराडे चार्ज। बोला दो फैराडे चार्ज को देने पर कितने मोल Cl2 बनेंगे? सिंपल सी बात है, एक मोल Cl2 के लिए हमें दो फैराडे चार्ज का फ्लो चाहिए, मतलब वन मोल ऑफ Cl2 का फॉर्मेशन होगा। आंसर क्या हो जाएगा भाई थर्ड। गिवन है Fe3 positive से Fe2 positive बना रहे हैं, Al3 positive से Al बना रहे हैं, Br2 से Br negative बना रहे हैं, और इसका इलेक्ट्रोड पोटेंशियल हमारे पास गिवन है। अब बोला है considering the above data state which of the following represented the correct order of reducing power, ठीक है। तो बेटा देखो रिड्यूसिंग पावर के लिए हम लोग बोलते हैं reducing power RP is directly proportional to SOP, मतलब standard oxidation potential and inversely proportional to क्या भाई एसआरपी। किसी को भी एक टर्म्स में कैलकुलेट कर लो, यहां पर रिडक्शन हो रहा है, सही बात है, यहां पर क्या हो रहा है भाई, ये क्या है, ये भी रिडक्शन के टर्म्स में हमारे पास वैल्यूएशन है, और ये भी हमारे पास क्या है भाई, ये है रिडक्शन के टर्म्स में वैल्यूएशन। तो रिडक्शन इसका एसआरपी क्या है भाई, सबसे ज्यादा, मतलब ये सबसे वीकेस्ट रिड्यूसिंग एजेंट होगा। उसके बाद एसआरपी किसका है भाई, एफई का, और सबसे कम एसआरपी किसका है, एएल का। मतलब एएल जो है वो Best रिड्यूसिंग एजेंट की तरह एक्ट करेगा, जबकि Br negative weakest reducing agent होगा। मतलब आंसर हमारा कौन सा आ जाएगा बेटा, फर्स्ट। अगला क्वेश्चन हमारे पास है H2 से H पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन को प्रोड्यूस कर रहे हैं, ठीक है, 0.1 दे रखा है, तो इसका अगर हम लोग लिखेंगे तो आएगा E सेल बराबर ई नॉट तो जीरो ही होता है बेटा, minus zero point zero five nine one upon oxidation के टर्म्स में वैल्यू क्या हो गई 1, ठीक है। लॉग ऑफ हम लोग यहां पर अगर लिखना चाहें तो लॉग हमारे पास H पॉजिटिव आयन कंसंट्रेशन कितना दे रखा है, टेंस पावर माइनस वन, इसका स्क्वायर करोगे यहां पर 2 आ जाएगा, इसका आ जाएगा हमारे पास क्योंकि एन फैक्टर की वैल्यू 2 ले ली, इसका स्क्वायर हो गया upon pressure of H2, pressure of H2 कितना दे रखा है 1 एटीएम, तो इसको लिख सकते हैं भाई क्या, जीरो पॉइंट माइनस का zero point zero five nine one upon two log of tens power minus two और प्रेशर तो वन एटीएम है, माइनस टू आगे आ जाएगा तो ये हमारे पास पॉजिटिव आ जाएगा, तो आंसर क्या आ जाएगा जीरो पॉइंट जीरो पॉजिटिव का नाइन फाइव वन। ये आंसर कौन सा हो जाएगा बेटा, सेकंड। अगला क्वेश्चन है which of the following solution KCl will have the specific conductance maximum. Specific conductance क्या है भाई, कन-, अ, कप्पा। कप्पा जो होता है वो डायरेक्टली प्रोपोर्शनल होता है क्या भाई, सी के, मतलब जहां पर कंसंट्रेशन ज्यादा वहां पर स्पेसिफिक कंडक्टेंस क्या हुई सबसे ज्यादा, मतलब आंसर क्या आ जाएगा बेटा हमारा थर्ड। हाँ बेटा अगला क्वेश्चन है the concentration cell of the galvanic cell which of the following. एक सांद्रता सेल के लिए गैल्वेनिक, अ, सांद्रता सेल एक गैल्वेनिक सेल है जिसमें, ठीक है बेटा सांद्रता सेल में हम लोग यही बोलते हैं कि जो इलेक्ट्रोलाइट और इलेक्ट्रोड हैं दोनों के दोनों एनोड और कैथोड पर क्या होंगे भाई, सेम। मतलब पहला आंसर तो सही हो गया भाई, electrode material and the solution of the half cell will be composed same, ठीक बात है। अब क्योंकि उनके मटेरियल सेम होते हैं तो वहां पर जो पोटेंशियल डिफरेंस का डेवलपमेंट होता है वो होता है due to the change in concentration, मतलब दोनों की कंसंट्रेशन की, दोनों सॉल्यूशन की कंसंट्रेशन डिफरेंट हो सकती है। अब क्योंकि सेम मटेरियल है तो एक का ऑक्सीडेशन हुआ, उसी मटेरियल का उसी मटेरियल का क्या हुआ भाई, रिडक्शन, तो ई not cell भी क्या होगा, जीरो। वेरी गुड। अगर ई not cell zero हो गया then the next equation अगर हम लोग लिखेंगे तो नेक्स्ट इक्वेशन हमारी यही बनेगी, E cell is equal to minus zero point zero five nine two upon N log of Q. Q में concentration C one by C two या C two by C one के टर्म्स में ले लेंगे, तो यहां पर हमारे पास क्या आ जाएगा, four statements are correct regarding the concentration cell of the galvanic cell. अगला है the conductivity of N by ten KCL solution is zero point zero one one two, ठीक है। The resistance of the cell containing the solution is same at the same temperature. Cell constant को हमें कैलकुलेट करना है, ठीक बात है, हमें किसी कैलकुलेट करना है भाई, सेल कांस्टेंट की वैल्यूएशन को हमें क्या करना है, कैलकुलेट, ठीक। सेल कांस्टेंट की वैल्यू हमें केवल चाहिए, हमारे पास क्या दे रखा है भाई, हमारे पास दे रखी है कंडक्टिविटी के दे रखा है हमारे पास, ठीक है भाई, कंडक्टिविटी दे रखी है और हमें क्या चाहिए भाई, सेल कांस्टेंट की वैल्यूएशन चाहिए। तो सीधे सीधे सेल कांस्टेंट जी बराबर क्या कर दें, कंडक्टिविटी अपॉन वन अपॉन क्या भाई, आर। तो ये हो जाएगा कप्पा कितना भाई, zero point zero one one two conductivity हो गई अपॉन वन अपॉन फिफ्टी फाइव, ठीक है। इसको सॉल्व करो तो आ जाएगा हमारे पास zero point zero one one two into क्या भाई, फिफ्टी फाइव। और इस इक्वेशन को अगर हम लोग सॉल्व कर ले तो हमारे पास वैल्यूएशन कितनी बन जाएगी, हमारे पास आंसर आ जाएगा zero point zero, uh, zero point six one six. अगला क्वेश्चन है हमारे पास, the electrolysis of H two O two, the mass of O two and H two is obtain, ठीक है। अगर हम लोग एच टू ओ टू की इलेक्ट्रोलाइसिस करें तो H two O convert in form of twice of H positive plus twice of O H negative. इसको अगर हम लोग डिसॉल्व कराएं तो twice of H positive except two electron convert in form of क्या भाई, एच टू, ठीक है। और ट्वाइस ऑफ ओ एच निगेटिव से हमारे पास क्या बन जाएगा, H two O plus half O two. मतलब हम लोग कह सकते हैं इसका एक मोल और इसका कितना बना भाई, आधा मोल। इसके आधे मोल का मास कितना होगा भाई, सिक्सटीन और इसके एक मोल का मास कितना होगा बेटा? टू। तो हमारे पास क्या आ जाएगा भाई? Two is to sixteen. Answer कौन सा हो जाएगा बेटा? सेकंड। अगला क्वेश्चन बेटा हमारे पास गिवन है, a piece of the copper wire immersed in a silver nitrate solution, the color of the solution become blue. Solution blue क्यों हो जाता है? तो अगर हम लोग बात करें कॉपर, तो इलेक्ट्रोकेमिकल सीरीज में कॉपर ऊपर है और एजी क्या है नीचे, मतलब इसका एसआरपी कम है और इसका एसआरपी क्या है ज्यादा। जब लेस एसआरपी वाले को हम लोग मोर एसआरपी वाले में डालेंगे तो क्या होगा भाई, Cu AgNO3 के साथ रिएक्ट करेगा और बना देगा क्या भाई, CuNO3 whole twice plus क्या निकलेगा भाई Ag। मतलब Cu का क्या हो गया भाई ऑक्सीडेशन, और Cu के ऑक्सीडेशन की वजह से ही कलर क्या हो गया भाई ब्लू, मतलब क्या आ गया answer third. Third answer is the correct answer. <clears throat> कि NaCl की इलेक्ट्रोलाइसिस हम प्लेटिनम वायर पे कराते हैं, ठीक बात है, तो हमें हाइड्रोजन गैस मिलता है। और क्यों मिलता है? क्योंकि डिस्चार्ज पोटेंशियल हाइड्रोजन का कम होता है और सोडियम का क्या होता है ज्यादा, कहां पर? इनर्ट इलेक्ट्रोड पर। लेकिन अगर हम लोग मरकरी इलेक्ट्रोड ले लेते हैं तो मरकरी इलेक्ट्रोड में बोल देते हैं कि भाई वहां पर हाइड्रोजन गैस इवॉल्व ना हो करके सोडियम अमलगम बनता है, क्योंकि मरकरी इलेक्ट्रोड पर Na का जो डिस्चार्ज पोटेंशियल है वो कम है, जबकि हाइड्रोजन का डिस्चार्ज पोटेंशियल क्या है ज्यादा, मतलब more voltage is required to reduce H positive at Hg electrode. मतलब आंसर कौन सा हो गया बेटा हमारे पास सेकंड, Hg electrode पर डिस्चार्ज पोटेंशियल हाइड्रोजन आयंस का ज्यादा होता है जबकि सोडियम आयंस का कम होता है, जिसकी वजह से हाइड्रोजन की जगह पर सोडियम आयन डिस्चार्ज होकर के सोडियम अमलगम को प्रोड्यूस करते हैं। क्लियर बेटा? नेक्स्ट 89 क्वेश्चन है हमारे पास, The molar conductivity of NaCl, HCl and sodium acetate are infinite dilution is given, then the molar conductivity of this हमें चाहिए, इसकी मोलर कंडक्टिविटी चाहिए, ठीक है। NaCl का मतलब क्या हुआ? NaCl convert in form of Na positive plus Cl negative. HCl का मतलब क्या हुआ? H positive plus Cl negative, ठीक है भाई। और कौन सा दे रखा है? सोडियम एसीटेट, मतलब CH3C double bond O negative का मतलब क्या हो गया भाई? ONA का मतलब ये आ गया हमारे पास CH3C double bond O minus plus क्या भाई Na positive. और इसकी हमारे पास कंडक्टिविटी गिवन है और हमें चाहिए क्या भाई? हमें कंडक्टिविटी चाहिए किसकी भाई? CH3C double bond OOH की कंडक्टिविटी चाहिए। CH3C double bond O minus बनेगा और साथ में क्या बनेगा बेटा? H positive. इसकी कंडक्टिविटी को हमें कैलकुलेट करना है। तो इसकी कंडक्टिविटी कैलकुलेट करने का सबसे बढ़िया तरीका क्या है कि अगर हम लोग सोडियम एसीटेट की कंडक्टिविटी में सोडियम एसीटेट की कंडक्टिविटी ले लें और सोडियम एसीटेट की कंडक्टिविटी को लेकर के उसमें ऐड कर दें, सोडियम एसीटेट से सोडियम को हटाना है, सोडियम, तो यहां पर हम लोग फर्स्ट को ऐड कर दें और सेकंड यहां पर हम लोग ले लें क्या भाई, lambda of acetic acid बराबर क्या लिख सकते हैं, lambda of sodium acetate infinite conductivity पर प्लस लैम्डा ऑफ क्या बेटा HCl और माइनस ऑफ लैम्डा ऑफ हम लोग क्या करने बेटा लैम्डा ऑफ NaCl। और ये अगर हम लोग कैलकुलेट करेंगे तो हमारे पास आंसर आ जाएगा 390.71। ठीक है, मतलब एसिटिक एसिड की कंडक्टिविटी को कैलकुलेट करने के लिए हम लोग क्या करें कि lambda of sodium acetate plus sodium lambda of HCl minus of lambda of क्या भाई NaCl, तो हमारे पास किसकी कंडक्टिविटी मिल जाएगी बेटा, एसिटिक एसिड की कंडक्टिविटी हमारे पास कैलकुलेट हो जाएगी। ठीक है, और आंसर हमारा आ जाएगा 390.71। अब देखो बेटा हमारे पास क्या है कि 1 litre solution of CuSO4 solution electrolyse by using the Cu electrode after passing the 2F solution. Simple सी बात, यहां पर हम लोग कॉपर इलेक्ट्रोड को ले रहे हैं, कॉपर इलेक्ट्रोड है हमारे पास, ठीक है भाई, और उसके अंदर हमारे पास है कौन भाई, CuSO4 है। मतलब जितना Cu यहां से जब ऑक्सीडेशन होगा तो Cu2 positive solution में आएगा, उतना ही Cu2 positive क्या होगा भाई, इलेक्ट्रोड पर डिपॉजिट हो जाएगा। मतलब सेम इलेक्ट्रोड सेम इलेक्ट्रोलाइट, उस, उसी मेटल का इलेक्ट्रोलाइट लेंगे तो आयंस की कंसंट्रेशन में कोई भी चेंज नहीं आएगा। तो पहले कंसंट्रेशन 1M थी और बाद में भी कंसंट्रेशन क्या रहेगी बेटा, 1M। क्लियर है?